नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिरपरिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी के लिए एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी लेकर के। आजकल की लाइफ ऐसी हो गई है कि सभी चाहते हैं कि हम बेहद ही फिट और आकर्षक दिखें। आकर्षक दिखने के लिए सबसे ज़रूरी है कि आपकी बॉडी में प्रोटीन्स और विटामिन्स की कमी न हो। आप केवल और केवल जिम करके अपनी बॉडी को फिट नहीं बना सकते हैं। इसके लिए आपका खान पान बढ़िया होना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि जिम से आप बॉडी में कट्स ला सकते हैं, लेकिन प्रोटीन एनर्जी जो बॉडी को चाहिए होगी वो आपको खाद्य पदार्थों से आएगी। इसीलिए आपके खाने में क्या-क्या शामिल होना चाहिए ये बेहद जानना ज़रूरी है आपके लिए, क्योंकि आप कितना भी एक्सरसाइज कर लें, जिम कर लें, जब तक आप सही डाइट नहीं लेंगे आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा। इसीलिए आज हम आप सभी के लिए लेकर के ऐसी औषधियाँ या फिर ऐसे खाद्य पदार्थों से जुड़ी हुई जानकारियाँ लाए हैं जिनमें कि प्रोटीन की मात्रा और विटामिन्स की मात्रा खास करके बॉडी बिल्डिंग के लिए सबसे अच्छी होती हैं। आप अगर बॉडी बनाना चाहते हैं तो जिम के बाद इन चीज़ों का सेवन अवश्य करें। जिम से क्या होता है कि आपकी बॉडी से एनर्जी निकलती है और आपकी मसल्स मजबूत होती हैं और मसल्स में कट्स आते हैं, लेकिन जब बॉडी में कुछ रहेगा तो ही वो कट्स अच्छे भी लगेंगे। इसीलिए आइए जानते हैं कि किन चीज़ों को खाना चाहिए जब आप जिम कर रहे हों और अपनी बॉडी को बिल्ड करना चाहते हों। क्या आप संतृप्त वसा, कोलेस्ट्रॉल और मांस की क्रूरता से मुक्त उच्च गुणवत्ता वाला प्रोटीन चाहते हैं? ऐसा हम इसलिए बता रहे हैं कि बहुत सारे लोग जो हैं वो मांसाहारी नहीं होते हैं, तो उनके लिए सबसे ये अच्छी चीज़ें हैं और सबसे लजीज यानी कि स्वादिष्ट भी। आप अपने भोजन में इन प्रोटीन से भरपूर पदार्थों को शामिल करके अपनी बॉडी को बिल्ड कर सकते हैं। सबसे पहले है पनीर। पनीर में कैल्शियम होता है, इसके साथ-साथ प्रोटीन भी भरपूर मात्रा में पाया जाता है। इसमें इसमें प्रोटीन की मात्रा एक कप में 32 ग्राम होती है, यानी कि आप अगर पनीर का सेवन करते हैं तो आपकी हड्डियां मजबूत होंगी, इसके साथ-साथ आपकी मसल्स भी बेहद मजबूत होंगी। यानी कि अगर आप पनीर का सेवन करके इसके बाद एक्सरसाइज करते हैं या एक्सरसाइज करने के बाद पनीर का सेवन करते हैं तो आपके लिए सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल साबित होता है, क्योंकि आपकी बॉडी में भरपूर एनर्जी होती है और जब आप इसको डाइजेस्ट करते हैं, इसके बाद एक्सरसाइज करते हैं तो आपकी बॉडी में कट्स भी अच्छे आते हैं, आप स्वस्थ भी रहते हैं। इसके अलावा बीन्स भी एक प्रोटीन का बेहद ही महत्वपूर्ण स्रोत है। बीन्स चाहे काली हो या चितकबरी, राजमा की शक्ल में हो या फिर चने की, ये सस्ती भी होती है, पकाने में आसान भी और प्रोटीन से भरपूर भी। अपनी इच्छा के अनुसार आप बीन्स को रोटी या फिर चावल के साथ सलाद में या सूप में डाल करके खा सकते हैं।
इससे आपको भरपूर मात्रा में प्रोटीन मिलेगा, जिससे आपकी बॉडी बन जाएगी। इसके अलावा अगर आप अपनी बॉडी को बनाना चाहते हैं तो आपको दालों का सेवन ज़रूर करना चाहिए। दाल दुनिया भर में पसंद किया जाता है। आप इसको स्वादिष्ट सूप की शक्ल में या चावल के ऊपर डालकर प्याज और गाजर के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। प्रत्येक सर्विंग में 12 ग्राम प्रोटीन की एक भारी मात्रा होती है। इसके अलावा सोयाबीन के चंक्स और वेजी बर्गरों से लेकर शाकाहारी शामी कबाब तक शाकाहारी मांस मुंह में पानी भर देते हैं। इन शाकाहारी मीटों में प्रोटीन भी भारी मात्रा में मिलती है। इनसे जल्दी और आसानी के साथ सैंडविच, बारबेक्यू और ऐसे स्नैक्स बनाए जा सकते हैं जो आपके अधिकतर मांसाहारी मित्रों को खुश कर देंगे, क्योंकि आप शाकाहारी हैं और मांसाहारी खाना नहीं चाहते हैं खाना, लेकिन आपको वो चीज़ें चाहिए तो ये सबसे बेहतर उपाय है आपके लिए। इसके अलावा टोफू, अनेक गुणों वाले इस खाद्य पदार्थ को तलने के लिए, बारबेक्यू सॉस के साथ बेक करने के लिए या घी या ग्रिल पर भूनने के लिए प्रयोग किया जा सकता है। आप इसे अपने पसंदीदा मेरिनेशन या मसालों में लपेट सकते हैं। दिल को मोह लेने वाले आहार तैयार करने के लिए सख्त या एक्स्ट्रा सख्त किस्म का चयन करना नहीं भूलें आप। इसके अलावा मेवे और मूंगफली और मक्खन का सेवन बिल्कुल ज़रूर करना चाहिए आपको, अगर आप अपनी बॉडी बनाना चाहते हैं तो। मूंगफली का मक्खन हमेशा ही एक अच्छा स्नैक माना जाता है और मेवे तो इससे भी ज़्यादा फायदेमंद होते हैं। अपने सुबह के नाश्ते की सीरियल, सलाद और तले हुए भोजनों में अखरोट, बादाम, काजू जैसे मेवों को डालकर आप प्रोटीन से भरपूर स्नैक्स बना सकते हैं और चाहें तो इन्हें मर्तबान से सीधे निकाल कर भी खा सकते हैं। लेकिन ध्यान रखें कि सुबह ही हम क्यों बोलते हैं इनका सेवन करने के लिए, क्योंकि रात भर जब आप सोए हुए होते हैं खाना खाने के बाद तो सबसे ज़्यादा पेट की सफाई सुबह सुबह हो जाती है और उस वक्त जो भी चीज़ें आप खाते हैं वो आपकी बॉडी में सबसे सही ढंग से कार्य करता है, वर्क करता है, क्योंकि डाइजेस्ट भी इजीली होता है, क्योंकि सुबह सुबह हमारा पेट जो होता है वो बिल्कुल खाली होता है। इसीलिए आप सभी को जब भी इन हैवी चीज़ों का सेवन करना हो तो सुबह में करें, ज़्यादा बेहतर होता है। इसके साथ साथ आप प्रोटीन के लिए सोया के दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल सुबह की सीरियल या स्मूथी में बहुत अच्छा होता है। इसमें गाय के दूध जितना प्रोटीन होता है, परंतु कोलेस्ट्रॉल और जानवरों के प्रति क्रूरता इसका हिस्सा नहीं होते हैं। आप इसे अलग-अलग फ्लेवर जैसे कि मलाईदार, वेनिला या चॉकलेट में प्रयोग कर सकते हैं। इसके अलावा आप दूध का सेवन भी कर सकते हैं बॉडी में प्रोटीन पाने के लिए। दूध में मौजूद प्रोटीन की तुलना किसी और पदार्थ से की ही नहीं जा सकती है। दूध में प्रोटीन के अलावा फास्फोरस, कैल्शियम और विटामिन्स अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। दूध एक पूर्ण आहार होता है, यानी कि केवल आप दूध पीते हैं, इसके अलावा अगर आप खाना भी नहीं खाएंगे, ना ही पानी पिएंगे तो भी आप आसानी से स्वस्थ जीवन जी सकते हैं, जो कई बीमारियों को शरीर से बचाता है। दूध कमज़ोर शरीर को शक्ति देता है। इसके साथ साथ आप काबुली चने का भी प्रयोग कर सकते हैं। काबुली चने प्रोटीन का अच्छा सोर्स हैं। इसका आटा रोज़ की डाइट में आप शामिल कर सकते हैं अगर बॉडी बिल्डिंग करना चाहते हैं आप तो। इसमें प्रोटीन की मात्रा एक कप में 21 ग्राम होती है। एक पीटा ब्रेड और दो चम्मच काबुली चने के छोले में सिक्स ग्राम प्रोटीन मिलता है। गेहूं और चावल में अमीनो एसिड लिसिन की कमी होती है, जबकि छोले में प्रचुर मात्रा में लिसिन होती है। इसके अलावा दही में भी कैल्शियम और प्रोटीन दोनों भरपूर मात्रा में होते हैं। दही में कैलोरी कम होती है, इसमें प्रोटीन की मात्रा एक कप में 17 ग्राम होती है। रोज़ दही के इस्तेमाल से शरीर ठीक और निरोग रहता है। दही इंसान की उम्र को बढ़ाती है। दही से बनने वाला छाछ तो सबसे ज़्यादा पौष्टिक होता है, यानी कि उसके बाद आप जो भी खाते हैं वो आपके शरीर में लगता भी है। हम इतने ज़्यादा ऑप्शंस आपको इसलिए बता रहे हैं क्योंकि हो सकता है सभी लोगों को जो हम एक दो चीज़ें, जैसे कि सबसे पहले हमने जो बताया, जैसे कि पनीर, इसके अलावा बादाम, ये सबसे ज़रूरी है अगर आप बॉडी बिल्डिंग कर रहे हैं तो। लेकिन उसका सप्लीमेंट मान लो कि आपके पास नहीं उपलब्ध हो पा रही हैं ये चीज़ें, बहुत ज़्यादा कॉस्टली भी होता है पनीर, और आपको बादाम भी मान लीजिए हर रोज़ नहीं ले सकते हैं, हर लोग अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, तो इसीलिए हम उसके ऑप्शनल चीज़ों को भी आपको बता रहे हैं कि इन चीज़ों का भी अगर आप सेवन करते हैं तो आपको उसके लगभग समकक्ष ही फ़ायदे मिलेंगे। तो इन सब के अलावा आप मूंग का भी प्रयोग कर सकते हैं। प्रोटीन का एक और स्रोत ये है कि मूंग दाल से प्रोटीन बहुत अच्छी मात्रा में मिलती है। ayurveda में मूंग की दाल को कई बीमारियों को ख़त्म कर देने वाली औषधि कहा गया है। यह शरीर को कफ, वात और बुखार से बचाती है। यदि किसी को खाना नहीं पचता है तो उसे छिलके वाली मूंग की दाल का सेवन करना चाहिए। अंकुरित साबुत मूंग का सेवन करना तो शरीर के लिए बेहद लाभदायक होता है। इसके साथ साथ आप ओट्स ले सकते हैं। ओट्स में फैट कम और प्रोटीन ज़्यादा मात्रा में होता है। इसमें प्रोटीन की मात्रा 100 ग्राम में 17 ग्राम होता है। ओट्स में फैट न के बराबर होता है, इसीलिए वज़न कम करने के इच्छुक लोगों के लिए ओट्स एक बेहतरीन ब्रेकफास्ट है। क्योंकि अभी तक जो हम पनीर वगैरह बताए ये तो उन लोगों के लिए है जिनकी बॉडी जिनकी बॉडी पतली हो, वो अपना वेट गेन करके मजबूत मसल्स बनाना चाहते हैं, उनके लिए एनर्जी देता है। लेकिन ये ओट्स जो हैं उन लोगों के लिए होते हैं जिनका वज़न ज़्यादा हो, उनको केवल कट्स लाना हो बॉडी में तो जिम जाते हैं। जिम जाने से एनर्जी लॉस तो होती है, लेकिन अगर आप इसके साथ साथ हैवी डाइट नहीं लेते हैं, जैसा कि आपकी बॉडी में फैट ज़्यादा हो गया है तो आप प्रोटे, प्रोटीन युक्त चीज़ों में से पनीर या फिर बादाम नहीं लेना पसंद करेंगे क्योंकि इससे वज़न बढ़ेगा। तो इस वजह से वैसे लोगों के लिए ओट्स सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। इसके अलावा आप राजमा का प्रयोग कर सकते हैं। राजमा बीन्स में प्रोटीन की मात्रा होती है। प्रोटीन की मात्रा एक कप में एट ग्राम तक होती है उबले हुए राजमा में। ये जो हमने आपको मात्रा बताई, ये उबले हुए राजमा में इतनी मात्रा पाई जाती है। इसके साथ साथ आप मसूर दाल का प्रयोग कर सकते हैं, वो भी नहीं है आपके पास तो कद्दू के बीजों का प्रयोग कर सकते हैं। इसके अलावा प्रोटीन का एक मुख्य स्रोत है कद्दू के बीज। कद्दू के बीज में अंडे से दोगुना प्रोटीन ज़्यादा होता है। प्रोटीन के साथ साथ इसमें आयरन और जिंक भी अच्छी मात्रा में होती है। इसमें प्रोटीन की मात्रा एक कप में 12 ग्राम होती है। इसके साथ साथ आप सेम का प्रयोग कर सकते हैं। सेम को फली भी कहा जाता है। इसका सेवन सब्जी के रूप में किया जाता है। इसमें प्रोटीन और कैल्शियम की सबसे ज़्यादा मात्रा रहती है। यह पेट साफ करने के साथ साथ पाचन तंत्र को भी मजबूत बनाती है। सेम शरीर को ताकत देती है। यह शरीर के अंदर की गंदगी को साफ बनाने का काम करती है। आँखों की रोशनी को बढ़ाने में सेम एक कारगर औषधि है। सेम का रस पीने से डायबिटीज़ में भी फ़ायदा मिलता है। लेकिन हमारा मुख्य जो आज का ये व्यू है वो बॉडी बिल्डिंग से लेकर के है। तो आप अगर सब्जी खाते ही हैं उसमें सेम का प्रयोग करें। अगर आप बॉडी बिल्डिंग करना चाहते हैं तो पनीर लें, इसके अलावा बादाम लें, लेकिन जो सब्जी आप खाते हैं उसमें सेम का प्रयोग करें या फिर कद्दू के बीजों का से या फिर कद्दू के बीजों का प्रयोग करें। दाल खा रहे हैं अगर तो आप उसमें मूंग की दाल का प्रयोग करें, जिसकी वजह से आपकी बॉडी को बिल्ड होने में ज़्यादा आसानी होगी। इसके अलावा हमारे शरीर की हड्डियों को मजबूत बनाता है जो भी प्रोटीन युक्त आहार होता है वो शरीर का वजन कम करने में भी मदद करता है ये, क्योंकि अननेसेसरली फैट आपकी बॉडी पर नहीं रह जाता है, इसीलिए आपके मसल्स मजबूत हो जाती हैं। इसके अलावा आप स्वस्थ रहते हैं, आप जिम करते हैं तो आपके ब्लड प्रेशर को भी एक कंट्रोल रखता है। जिम जाने वाले लोगों के लिए प्रोटीन लेना तो बेहद ज़रूरी होता है, इसीलिए हमने आपको ये इतने जो आहार बताएं ये प्रोटीन से युक्त थे ताकि आप अपनी बॉडी को सही ढंग से बना सकें, आपकी हड्डियां मजबूत हों और रक्त कोशिकाएं बनती रहें, जिससे आपको बॉडी बिल्डिंग में मदद मिले। तो ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए दोस्तों। अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।